नमस्ते दोस्तों, gp online classes में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। पिछले कुछ दिनों से हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कवर कर रहे थे, इसी सीरीज को हम कंटिन्यू कर रहे हैं। आज की वीडियो में तेलंगाना सर्किल का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। 2022 का ये पेपर है, सेट डी का पेपर है। ध्यान रखिएगा, डिपार्टमेंट के 50 क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो को शुरुआत करें उसके पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी, स्क्रीन पे जो आपको पीडीएफ दिख रहा है, इसी प्रकार का पीडीएफ 80 सेट से ज्यादा पीडीएफ आपको चाहिए उत्तर सही, तो आपको हमारे पेड क्लास में आना पड़ेगा। इतना ही नहीं, डिपार्टमेंटल सोल्यूशन तो मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूं। आपको रीजनिंग का सोल्यूशन चाहिए, आपको मैथ का सोल्यूशन चाहिए, जीके का सोल्यूशन चाहिए, उनके सेपरेट वीडियो सेपरेट पीडीएफ चाहिए, तो आपको हमारे पेड क्लास में आना पड़ेगा। पेड क्लासेस में आपको इतना ही नहीं, detail material, topic wise MCQ, practice test, इसके अलावा मॉक टेस्ट भी हम आपको उसी पेड क्लास में प्रोवाइड कराते हैं। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज का वीडियो शुरुआत कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन तेलंगाना सर्किल ने पूछा था कि as per SB order number 01/2021 के अनुसार किसी भी स्मॉल सेविंग स्कीम को एक जगह से दूसरे जगह, या बोलूं कि भाई एक डाकघर से दूसरे डाकघर में स्थानांतरण करना है, हस्तांतरण करना है, तो चार्ज कितना लगता है। ध्यान रखिएगा, ये परिवर्तन एसबी ऑर्डर 01/2021 में बताया गया है। किसी भी यदि खाते को ट्रांसफर करते हैं तो 100 रुपया खाता ट्रांसफर करने का फीस है, अठारह अठारह परसेंट का जीएसटी लगेगा, 118 रुपया चार्ज किया जाता है। इसके अलावा और बहुत सारी चीजें हैं, जैसे डुप्लीकेट पासबुक इशू करवाना है तो 50 प्लस जीएसटी लगेगा, ठीक है, 18% मतलब 59 रुपया हो जाएगा। चेक डिसऑनर का फीस 100 रुपया लगता है, 100 रुपया उसका फीस हो गया, 18% जीएसटी मिला के 118 रुपया होगा। इसी प्रकार के कुछ फीसेस हैं जो आपको याद करने हैं, परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 2 की ओर चलते हैं। पूछा गया है कि कोई भी बीओ है और बीओ में कार्यरत कोई जीडीएस है, कैश विड्रावल करता है पर इंडिविजुअल, उसका लिमिट कितना होगा बिना किसी अनुमोदन के। बताइए, बिना किसी स्वीकृति के बीपीएम कितनी निकासी कर सकता है पर पर्सन, 2000, 3000, 4000 या 20000। चलिए, हमने पहले देखा था कि पहले ये लिमिट 5000 था, 5000 निकासी हुए पर इंडिविजुअल कर सकता था। अभी ये लिमिट बढ़ाकर 20000 कर दी गई है। 20000 तक निकासी कर सकता है बिना किसी अनुमोदन, बिना किसी स्वीकृति के। इसी वजह से इसका उत्तर डी करेक्ट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आप ये बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कि ये परिवर्तन 5000 से 20000 का परिवर्तन किस एसबी ऑर्डर के तहत किया गया था। आपके कमेंट का मैं इंतजार करूंगा। अगला जो क्वेश्चन है थर्ड नंबर का है, dot dot is nodal office electronic clearance service. Electronic clearance service क्या था कि एमआईएस का जो ब्याज है अपने मनपसंद के बैंक खाते में चाहिए तो इस सर्विस के माध्यम से डाकघर आपको सुविधा देता है। कुछ चुनिंदा शहरों में यह सुविधा उपलब्ध है। इसके लिए एक नोडल ऑफिस बनाया गया था। नोडल ऑफिस कौन सा था? नोडल आउटवर्ड ऑफिस बनाया गया था। चलिए बताइए, बंगलौर था, हैदराबाद था, इसके अलावा चेन्नई या मुंबई जीपीओ। करेक्ट जवाब हो जाएगा चेन्नई। पहले भी किसी सर्किल में क्वेश्चन देखने को मिला था। चेन्नई जीपीओ को ध्यान रखिएगा नोडल आउटवर्ड क्रेडिट कार्यालय बनाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन चार नंबर का है। बोला है कि CSI branch post office the delivery of value payable article, cash on delivery article and VPMO book had to be done dot dot device. कि जो डाकघर सीएसआई के तहत रोल आउट हो चुके हैं वहां पर वीपी की बुकिंग, सीओडी की बुकिंग, इसके अलावा वीपीएमओ जारी करने का काम आरआईसीटी से करेंगे, पीएमए से करेंगे, मेघदूत से करेंगे या संचय पोस्ट से करेंगे। आपको पता है कि आरआईसीटी इसका एक तरीका है, लेकिन इसका नाम अभी आरआईसीटी नहीं रहा। इसके हिसाब से उत्तर ए करेक्ट होगा। इसको अभी हम बोलते हैं दर्पण, और दर्पण का फुल फॉर्म होता है digital advancement rural post office for a new India. ये आप ध्यान रख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन फाइव बोला है कि डॉट डॉट के मार्गदर्शन हेतु पोस्टमैन की बीट सूची तैयार और संरक्षित की जाती है। कुछ ऑप्शन दिए हैं, देख लेते हैं हम। Delivery agent, delivery assistant, delivery postman, delivery MTS. ध्यान रखिएगा कि वितरण सहायक के मार्गदर्शन हेतु टाउन पोस्टमैन की बीट सूची तैयार की जाती है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहां पर बोला है TB order, TB order are issued by, TB order tour order, कोई भी सरकारी अधिकारी है, कोई भी प्रधानमंत्री है, राष्ट्रपति है, दौरे पर जाता है, उनकी डाक उनके जगह पर दी जाती है। किसके आदेश के तहत? टीबी आदेश के तहत। जारी कौन करेगा? Superintendent post office, assistant superintendent post office, या फिर ऑप्शन सी करेक्ट होगा सुपरिटेंडेंट आरएमएस। ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट होगा, आरएमएस के अधीक्षक टीबी आदेश जारी करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, ऑल इंडिया मेल सर्वे है जो टू कवर, कि ऑल इंडिया मेल सर्वे जो किया जाता है वो किसको कवर करता है? ऑप्शन एक में दिया है होम डिस्ट्रिक्ट को, सही बात है, होम सर्किल को, सही बात है, अदर सर्किल को, सही बात है। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। ऑल इंडिया मेल सर्वे इन सभी जगहों को कवर करता है, याद कर लीजिएगा। Physical bag verification empty bag will be done, खाली बैग का भौतिक सत्यापन once in year, quarterly basis पर, twice in year, thrice in year. ध्यान रखिएगा फिजिकल बैग वेरिफिकेशन जो है वो प्रति वर्ष एक बार किया जाता है। ये ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है, हम टिक करेंगे ऑप्शन नंबर ए को। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन है और यहां पर बोला है mail to be handed over to an air service at airport are entered in a delivery bill in the form number. कि हवाई अड्डे पर हवाई सेवा को सौंपे जाने वाले मेल को डिलीवरी बिल नंबर में डॉट डॉट दर्ज किया जाता है। बताइए उसका आपको नंबर बताना है, फॉर्म नंबर बताना है। A C G seventeen, A V seventeen, A V seven. याद रखिएगा फॉर्म नंबर जो है ए वी सेवन होगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number ten. Question number ten में आपको बोला है लेटर बिल, पंजीकृत लेख, बीमित लेख जो एयर के माध्यम से भेजा जा रहा है उन पर क्या लिखा होना चाहिए। पोस्ट रेस्टेंते, स्टैंडर्ड लिस्ट, इसके अलावा पोर्ट पेई या फिर पारेबियान। ध्यान रखिएगा मैंने वर्ड बताया था कि हवाई डाक से जब भी कोई सर्विस ली जाती है उस पर एक शब्द लिखा जाता है, शब्द का नाम होता है पार एबियान, ठीक है, जो कि हमें डी में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है मैक्सिमम वेट बताना है, वो भी बिजनेस पार्सल का, जिसे मैं बीपी बोलता हूं। ध्यान रखिएगा बीपी का अधिकतम वजन 35 किलो होगा। बीपी के अलग अलग कंडीशन है, मिनिमम दो केजी होगा, इसको भी आप याद कर लीजिएगा। इसका जो जवाब करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा सी। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपको कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, स्टेटमेंट बी एम एस से संबंधित है, बिल मेल सर्विस से संबंधित है। बताना है कि कौन सा सही है। स्टेटमेंट नंबर वन क्या बताया है कि मिनिमम क्वांटिटी, अगर आप बीएमएस के आर्टिकल पोस्ट करते हैं, मिनिमम क्वांटिटी आपको 5000 का जरूरत पड़ेगा। याद रखिएगा स्टेटमेंट टू में बताया है कि 50 ग्राम से अधिक ना होने पर डाक की जो दर होगी वो तीन रुपए होगी। तो ये बात है कि 50 ग्राम तक तीन रुपए होगी, मिनिमम क्वांटिटी 5000 होगा। ये दोनों बातें बिल्कुल सही है, इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। वन एंड टू are corrected. ठीक है, चलिए अगला है तेरह नंबर क्वेश्चन। डाक विभाग में एफएसआई जो प्रोजेक्ट था उसका विक्रेता कौन था? 1.0 का क्वेश्चन है। एफएसआई का वेंडर पूछा है। एफएसआई का फुल फॉर्म होता है फाइनेंशियल सर्विसेज सिस्टम इंटीग्रेटर, याद रख लीजिएगा। इसका जो वेंडर था वो इंफोसिस था। अगर मुझे एफएसआई का वेंडर पूछा है तो मैं आपको कुछ और बता देता हूं। इसका तो डी हो गया। रिलायंस जो है वो डाटा सेंटर का था, याद कर लीजिएगा। टीसीएस जो था वो सीएम का था, मतलब चेंज मैनेजमेंट का, और इसके अलावा सीएसआई का भी था। इन दोनों बातों को भी आप ध्यान रख लीजिएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, बोला है एक्सपांड करिए। किसको एक्सपांड करना है? ईसीएमएस को। मैंने पहले भी बताया बहुत बार, enterprise content management system, E से होता है इंटरप्राइज, सी से होता है कंटेंट, एम से होता है मैनेजमेंट, एस से होता है सिस्टम। क्या उपयोग है? पीएलआई, आरपीएलआई के जो नए प्रस्ताव होते हैं उन दस्तावेजों को अपलोड करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कहां पे लिखा है? एंटरप्राइज कंटेंट मैनेजमेंट बी में लिखा है। कौन सा ऑप्शन? B option. अगला क्वेश्चन है बीआई। आपने सुना होगा बिजनेस इंटेलिजेंस किस प्रोजेक्ट से संबंधित है, किस कंपोनेंट से संबंधित है? एफएसआई से, सीएसआई से, आरएसआई से, एनआई से। कहानी समझिएगा, आसान भाषा में समझाने का प्रयास करता हूं। देखिए बीआई बोलेगा तो भी आपको ध्यान रखना है कि ये सीएसआई के अंतर्गत आता है। आपको डीपीएमएस बोलेगा तो भी ध्यान रखना है सीएसआई में आता है। आपको एफ एंड ए बोलेगा तो भी आपको ध्यान रखना है कि सीएसआई के अंतर्गत आता है। सीएसआई में इतना ही नहीं, एचआर, इसके अलावा बजट से संबंधित जो भी काम है ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। एफएसआई में आपका सीबीएस कोर बैंकिंग सोल्यूशन और कोर इंश्योरेंस सोल्यूशन आता है।
आरएसआई में आपका जो एप्लीकेशन, जो सॉफ्टवेयर वीओज में काम कर रहे हैं, दर्पण में काम कर रहे हैं, वो आरएसआई के अंतर्गत हैंडल किए जाते थे 1.0 में। नेटवर्क इंटीग्रेटर के तहत डाकघर में जो नेटवर्क उपयोग किया जाता है उसका उपयोग किया जा रहा था। 15 नंबर का ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला जो क्वेश्चन है 16 नंबर का है, बोला है डीसीएफ डाटा सेंटर फैसिलिटी कहां पर स्थित है। याद रखिएगा डाटा सेंटर फैसिलिटी जो है वो सी उत्तर करेक्ट हो जाएगा, ये मुंबई में स्थित है, इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन पूछा है पीएमयू का मतलब क्या होगा। पीएमयू स्टैंड फॉर, पी से होता है प्रोजेक्ट, एम से होता है मैनेजमेंट और यू से होता है unit, project management unit. Option A correct होगा। 17 क्वेश्चन हमने कवर कर लिए हैं। 18 नंबर क्वेश्चन है, बोला है एसटीक्यूएस। देखिए बेसिक टर्मिनोलॉजी आपके सिलेबस में दिया है और बेसिक टर्मिनोलॉजी से आपके परीक्षा में सवाल निश्चित पूछा जाएगा। इसका फुल फॉर्म होता है स्टैंडर्डाइजेशन टेस्टिंग क्वालिटी सर्टिफिकेशन। ये ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। क्या है? मानकीकरण परीक्षण गुणवत्ता प्रमाणन। याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अभी पहला क्वेश्चन इसका फुल फॉर्म को देखने को हमें मिला था। जो और बहुत सारे बेसिक टर्मिनोलॉजी हैं वो परीक्षा में पूछे जाएंगे। अभी तो 1.0 क्वेश्चन मैं 2022 में देख रहा हूं और अभी 2024 में 2.0 का भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगला 19 नंबर क्वेश्चन है, बोला है data recovery centre, primary data centre पूछेगा आपको नवी मुंबई बताना है, आपको रिकवरी सेंटर पूछेगा आपको बताना है मैसूर। अब आप मुझे कमेंट में ये बताइएगा कि प्राइमरी डाटा सेंटर कब से शुरू हुआ, डाटा रिकवरी सेंटर कब से शुरू हुआ। कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। इसका जो करेक्ट जवाब है वो सी हो जाएगा। 20 नंबर क्वेश्चन है कि पासवर्ड को गोपनीय रखना, maintaining secrecy of password is a responsibility of supervisor की, द ऑफिस की मतलब कार्यालय की, इंडिविजुअल एम्प्लॉय की, सिस्टम एडमिन की। याद रखिएगा जो पासवर्ड होता है वो व्यक्तिगत कर्मचारी का जिम्मेदारी होता है। आपसे एक सवाल कर रहा हूं कि भाई साहब जो आईडी दिया जाता है किसी कर्मचारी को वो कितने अंकों का होता है, मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा। इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो गया है। अगले क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन है, बोला है which of the following statement is correct. दो स्टेटमेंट दिए हैं, दोनों स्टेटमेंट को पढ़िए और बताइए कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। दोनों स्टेटमेंट हम पढ़ लेते हैं। पहला दिया है कि प्रथम श्रेणी का हेड पोस्ट मास्टर एक कार्यालय के सभी शक्तियों का प्रयोग करता है। ये थोड़ा हिंदी इसका गलत है कि first class head post master exercise all the power of superintendent post office regard their own offices.
कि जो पावर एक एसपी रखता है वही पावर एक प्रथम श्रेणी प्रधान डाकघर का पोस्ट मास्टर रखता है। ये कथन बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है कि value payable article and money order will not be booked address to army post office. अगर हम डाकघर गाइड भाग एक के अनुसार देखें तो वीपी और यमो वैल्यू पेबल और money order army post office के पते पर बुक नहीं किए जाएंगे। ये दोनों बातें सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से ऐसी बहुत सारी वीडियोस बनाने का हमें मोटिवेशन मिलता है। 22 नंबर क्वेश्चन है, 22 नंबर का, which are the following incorrect, कौन सा कथन गलत है? कथन नंबर वन को रीड करते हैं। बोला है unpaid article postage is not fully prepaid, postal article afforded any security transmission over other unregistered mail. पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। हमने क्या पढ़ा है? हमने पढ़ा है कि अनपेड आर्टिकल है, ऐसा आर्टिकल है जिस पर पोस्टेज पूरा पेड नहीं है, उस आर्टिकल को दूसरे आर्टिकल की तुलना में ज्यादा सुरक्षा नहीं दी जाती। और पहला ही ऑप्शन में बोला है कि सुरक्षा दी जाती है, तो याद रखिएगा गलत ढूंढना था, पहला गलत मिल गया। डाकघर केंद्र सरकार द्वारा जारी किए गए राजस्व टिकट को बेचता है, दूसरा सही हो जाएगा। हमें गलत ढूंढना था, केवल एक गलत है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। याद कर लीजिएगा, हमें तो इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, लेकिन उसके बाद जो याद करना है कि राजस्व टिकट का उपयोग पेमेंट ऑफ पोस्टेज के लिए नहीं किया जाता। हमें अगर राजस्व टिकट के बारे में कोई शब्द मिला है तो उससे हम बहुत सारी चीजें सीख के जाएंगे। इसके अलावा क्या सीखना है? सीखना यह है कि राजस्व टिकट केंद्र सरकार जारी करता है। ये दोनों बातें इंपॉर्टेंट है, इसका ऑप्शन ए करेक्ट था। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे है, कितना फिलाटेली ब्यूरो तेलंगाना सर्किल में है? ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा, एक जो है इसका सही जवाब होगा। अगला जो क्वेश्चन है 24 नंबर का है, delay to correspond mistake in delivery often result from dot dot और पोस्टल एड्रेस, कि पत्राचार में देरी, डिलीवरी में गलती, अक्सर गलत या अधूरा, सही या पूर्ण, दरवाजा बंद करने से इनकार कर दिया, दोनों ए और बी। कि हमेशा अगर किसी आर्टिकल की डिलीवरी देरी होती है, गलत डिलीवरी होती है, तो उसका कारण होता है इनकरेक्ट और इनकम्प्लीट एड्रेस। अगला क्वेश्चन 25 नंबर क्वेश्चन है, बोला है फ्रैंकिंग मशीन में निम्नलिखित डाइयां होती हैं। हमने थ्योरी पढ़ा है और पढ़ा है कि जो फ्रैंकिंग मशीन होता है उस पर वैल्यू डाई होती है, इसके बाद लाइसेंस डाई भी होती है। टोटल दो डाइयां होती हैं, इसी वजह से इसका उत्तर सी करेक्ट होगा। अगर एक चीज मैं आपको इन डाइयों के बारे में बताऊं कि भाई साहब वैल्यू डाई का उपयोग एक से ज्यादा बार कर सकते हैं, लेकिन लाइसेंस डाई का उपयोग आर्टिकल पर आपको एक बार ही करना है। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 26 नंबर का क्वेश्चन है, बोला है रिमोटली मैनेज फ्रैंकिंग सिस्टम में कौन सा बात सही लिखा हुआ है। दो कथन आपको दिए गए हैं, कथन नंबर वन है, कथन नंबर टू है।
पहला क्या बोला है कि फ्रैंकिंग मशीन का उपयोग करने का इच्छुक कोई भी व्यक्ति सर्किल के प्रमुख को आवेदन करेगा। बात गलत होगा कि भाई फ्रैंकिंग मशीन का उपयोग करना है तो इसके लिए आपको हेड ऑफ डिवीजन को आवेदन देना पड़ता है और वही अथॉरिटी होता है जो इसको इशू करता है। तो पहला गलत हो गया, हमें ढूंढना सही था। दूसरे कथन को हम पढ़ लेते हैं कि लाइसेंस के जो शर्तें बताई गई हैं इन शर्तों का पालन करना जरूरी होता है। सर्किल के प्रमुख इस नियम का पालन नहीं करने पर उसका लाइसेंस रद्द कर सकते हैं। ये पावर हेड ऑफ सर्किल के पास है, तो दूसरा स्टेटमेंट सही हो जाएगा। कथन वन गलत, कथन टू सही, तो उत्तर हम बी लगाएंगे कि ओनली टू आर करेक्टेड। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन को कवर करते हैं। फिर से आपको दो स्टेटमेंट दिए हैं। पहला स्टेटमेंट में बोला है कि machine frank article posted letter box shall be treated unpaid. बिल्कुल बात सही हो जाएगा। अगर कोई मशीन फ्रैंक आर्टिकल है और लेटर बॉक्स में पोस्ट किया तो उस आर्टिकल को पेड नहीं बल्कि अनपेड आर्टिकल ट्रीट किया जाएगा। भाई साहब ध्यान रख लीजिएगा। अगला जो आपका स्टेटमेंट है, unregistered article bearing franking machine previous date shall not be accepted, कि पिछली तारीख की स्पष्ट छाप वाले अपंजीकृत लेख नहीं स्वीकार किए जाएंगे। यह भी बात सही हो जाएगा। इसी वजह से दोनों बातें सही मिली, इसका उत्तर हम सी करेक्ट कर देंगे। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि भाई साहब आपको बताना है कि वीपी को सात दिन से ज्यादा के लिए डिटेन करना है, पर डे के हिसाब से चार्ज कितना लिया जाता है। बताइए, बताइए कि वीपी पार्सल है या कोई अन्य आर्टिकल है, मतलब वीपी लेटर है, सात दिन से अधिक डिटेन करना है तो चार्ज क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा पार्सल के मामले में तीन रुपया पर डे के हिसाब से, लेटर के मामले में दो रुपया पर डे के हिसाब से वेयरहाउसिंग चार्ज लिया जाता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। Next question on your screen पूछा है ट्वेंटी नाइन नंबर का कि एनुअल रेंट बताइए पोस्ट बैग या पोस्ट बॉक्स का। साथ में नहीं पूछा है, या तो आप पोस्ट बॉक्स का बता दीजिए या पोस्ट बैग का बता दीजिए, दोनों का वार्षिक किराया सेम है, डेढ़ सौ रुपया है एक वर्ष का किराया, चाहे पोस्ट बॉक्स लीजिए चाहे पोस्ट बैग लीजिए। याद रखिएगा दोनों कंबाइंड लेंगे तो दो सौ पचास रुपया एक साल का किराया है। मुझे आप कमेंट में बताइएगा कि भाई साहब पोस्ट बैग और पोस्ट बॉक्स साथ में लेते हैं, तीन महीने का किराया कितना है। अगला क्वेश्चन तीस नंबर क्वेश्चन है, आपको बताना है कि नेत्रहीन साहित्य पैकेट भेज रहे हैं, पंजीकरण एक्नॉलेजमेंट चार्ज कितना लगेगा। आपको पता होना चाहिए स्पेशल टाइप का आर्टिकल है, अगर बीएलपी भेजा जाता है तो कोई भी चार्ज इस पर वसूल नहीं किया जाता। ध्यान रखने वाली बात है, जब कोई चार्ज ही वसूल नहीं किया जाता तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा, no postage charge will be collected. अगला क्वेश्चन है थर्टी वन नंबर का, बोला है All the country world with few exception are member of known as universal postal universe, universal postal union. कि ध्यान रखिएगा, कुछ अपवादों को छोड़कर विश्व के सभी देश यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के मेंबर हैं। इसके बारे में हमने बहुत बार चर्चा किया, बहुत चीजों के बारे में मैंने आपको बता दिया है, अभी हम इसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन 32 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया है कि in the foreign post printed paper including book, newspaper, small packet, literature for blind comes under definition of, कि विदेशी डाक में पुस्तक बोलिए, समाचार पत्र बोलिए, छोटा पैकेट बोलिए, नेत्रहीनों के लिए साहित्य बोलिए, इनको डॉट डॉट की परिभाषा के अंतर्गत रखा जाता है। ऑप्शन ए बोला आईटीपी, बी बोला एयर पार्सल, सी बोला लेटर पोस्ट। ध्यान रखिएगा, विदेश डाक में आर्टिकल की दो ही कैटेगरी है, एक है लेटर पोस्ट, दूसरा है पार्सल पोस्ट। ये सभी जो पॉइंट क्वेश्चन में बताए हैं, ये सभी पॉइंट लेटर पोस्ट के अंतर्गत आते हैं। इस बात को ध्यान रख लीजिएगा, लेटर पोस्ट और पार्सल पोस्ट। लेटर पोस्ट में सभी चीजें और पार्सल पोस्ट में पार्सल हो गया और एक बीमाकृत पार्सल हो गया। अब मुझे कमेंट में ये बताइएगा कि भाई साहब लेटर पोस्ट में बहुत कैटेगरी बताया, किस आइटम का लेटर पोस्ट में बीमा किया जाता है। अगला क्वेश्चन 33 नंबर का है, बोला है विदेश पार्सल के आयामों की सतह की माप इससे कम तो नहीं होनी चाहिए। पार्सल का न्यूनतम आयाम पूछा गया है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। न्यूनतम जो कंडीशन है वो आपको ध्यान रखना है कि बहुत सारे आर्टिकल में नब्बे बाई चालीस होता है, बहुत बार आपको न्यूनतम हर एक कंडीशन में नब्बे बाई चालीस ध्यान रखना होगा। अगला क्वेश्चन है 34 नंबर का, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। क्या बोला है, examination assessment of custom duty inward foreign article perform in, कि आवक विदेशी वस्तु पर शुल्क का परीक्षण करना है, मूल्यांकन करना है, कहां पर किया जाएगा। तो मैंने आपको बताया था कि शुल्क, अरे शुल्क नहीं, सीमा शुल्क का परीक्षण या तो फॉरेन पोस्ट ऑफिस या सब फॉरेन पोस्ट ऑफिस, इन दोनों जगहों में किया जाता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। जो फॉरेन पोस्ट ऑफिस होता है वो विनिमय का डाकघर भी होता है, लेकिन जो सब फॉरेन पोस्ट ऑफिस होता है वो विनिमय का डाकघर नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है विदेशी जाने वाले छोटे पैकेट का अधिकतम वजन इससे अधिक नहीं होना चाहिए। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, स्मॉल पैकेट का अधिकतम वजन as per site, as per India post site two K G correct जवाब हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन 36 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोला है choose the correct option relating to international reply coupon. अंतरराष्ट्रीय उत्तर कूपन के संबंध में कुछ आपको विकल्प दिए हैं, विकल्पों का चयन करके बताना है कि कौन सा सही है। देखिए उत्तर कूपन निःशुल्क है, ये सही नहीं है, बात गलत हो जाएगा, तो क्या करेंगे, गलत टिक करेंगे। किसी व्यक्ति को किसी भी समय 15 से अधिक अंतरराष्ट्रीय कूपन नहीं बेचे जाएंगे, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि किसी व्यक्ति को एक समय में 10 अंतरराष्ट्रीय कूपन बेचे जा सकते हैं। सी नंबर का उत्तर है अंतरराष्ट्रीय उत्तर कूपन किसी भी देश में बदले जा सकते हैं जो यूपीयू यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का मेंबर होता है। ये बात करेक्ट हो जाएगा। अगर उसको एक्सचेंज करना है तो कंडीशन है कि वो देश यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का मेंबर होना चाहिए। हमें सही ढूंढना था, सही हमें मिल गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 37 नंबर का। मैक्सिमम आपको वेट बताना है बीमित पत्रों का। बीमित पत्र हो, हवाई लेटर हो, मतलब एयर लेटर हो, नॉर्मल लेटर हो, हर कंडीशन में उसका जो वजन है 2 किलो से अधिक नहीं होगा। चलिए इसका उत्तर बी हो गया। अगला क्वेश्चन 38 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। फिर दो कथन दिए, भाई कथन वाले क्वेश्चन आएंगे, अगर आपका थ्योरी क्लियर नहीं है तो आप निश्चित तौर पर गलत कर सकते हैं। दो स्टेटमेंट दिया है, बोला है लेटर पोस्ट आइटम पार्सल कुछ देशों के लिए मूल्यदेय प्रणाली के तहत बदले जा सकते हैं। देखिए कुछ देशों में जहां पर ये सर्विसेज उपलब्ध है वहां पर आप लेटर पोस्ट आइटम पार्सल को वीपी के तहत भेज सकते हो। ये स्टेटमेंट सही हो गया। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो गया, पहला स्टेटमेंट सही हो गया। दूसरा पढ़ते हैं, बोला है विदेशी पार्सल सभी देशों को कैश ऑन डिलीवरी सिस्टम के तहत भेजे जा सकते हैं। ये गलत हो जाएगा क्योंकि सीओडी की सर्विस भी सभी देशों के लिए उपलब्ध नहीं है, लिमिटेड देशों के लिए उपलब्ध है। एक सही था, कहां पे दिया है, बी में दिया है कि वन ओनली is corrected. अगला क्वेश्चन हमारा 40 नंबर का बोला है विदेशी पंजीकृत वस्तु के नुकसान के लिए कोई भी सुनवाई नहीं की जाएगी। No liability is accepted loss foreign register article when the sender has not made inquiry within 1 year. ध्यान रखिएगा, कहानी यह है कि जिस दिन आपने आर्टिकल पोस्ट किया है उसके दूसरे दिन से एक साल के भीतर आप उस आर्टिकल के बारे में क्वेरी कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं, शिकायत दर्ज कर सकते हैं, कंपनसेशन ले सकते हैं। ये समय अवधि बीतने के बाद कोई भी कार्रवाई नहीं की जाएगी। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है 41 नंबर का, बोला है दुनिया भर में डाक टिकट संग्रहकर्ता को निर्बाध रूप से सेवा प्रदान करने के लिए डाक विभाग ने अपना स्वयं का ई कॉमर्स पोर्टल लॉन्च किया है, जिसे हमने क्या बोला? E post office, e shop, philately post office या नन ऑफ द अबव। ध्यान रखिए, कोई भी व्यक्ति जो है अभी डाक टिकट को ऑनलाइन परचेस कर सकता है पूरे विश्व में कहीं से। वो आपका पोर्टल है ई पोस्ट ऑफिस। कहां से? ई पोस्ट ऑफिस के माध्यम से जो भी डाक टिकट जारी किए जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, PDA account, domestic philately deposit account का शुरुआत क्या हुआ था? तो अगर मैं फिलाटेली के बारे में कुछ आपको चीजें बताऊं तो ध्यान रखिएगा कि भाई साहब जो टिकट संग्रह करता है उसको कलेक्ट करने का शौक रखता है, उसके लिए डाक विभाग एक अकाउंट चलाता है जिसे बोलते हैं फिलाटेली डिपॉजिट अकाउंट। शुरुआत हुआ था 1 अगस्त 1965 से। कहानी क्या है कि दो सौ रुपए में इस खाते को खोल सकते हो। जो भी एफडीसी होंगे फर्स्ट डे कवर के टिकट जारी किए जाएंगे। जारी करने से कुछ दिन के अंदर ही आपको रजिस्टर्ड डाक से भेज दिया जाएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इंटरनेशनल ट्रैक पैकेट का अधिकतम वजन कितना होगा? दो, तीन, चार, पांच। याद रख लीजिएगा कि भाई कुछ कंट्री में इंटरनेशनल ट्रैक पैकेट की सुविधा उपलब्ध है, इकोनॉमिकल है, मैक्सिमम दो केजी तक भेजा जाता है। कई बार क्वेश्चन ये पूछता है कि भाई ये सर्विस लिमिटेड कंट्री के लिए उपलब्ध है तो कौन सा कंट्री में भेजा जाएगा, कौन सा कंट्री में नहीं जाएगा। उन देशों का याद रख लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, बोला है अंतरराष्ट्रीय कोई रजिस्टर्ड लेटर है, इंटरनेशनल रजिस्टर्ड लेटर है, लॉस हो गया, डैमेज हो, हो गया, कंपनसेशन कितना पेबल होगा। याद रख लीजिएगा, रजिस्टर आर्टिकल का बात किया है उसका अलग है, स्पीड पोस्ट का बात करेंगे उसका अलग है, स्पीड पोस्ट डिले का बात करेंगे उसका अलग है। इसका जो सही जवाब हो जाएगा, किसी भी कंडीशन में अगर रजिस्टर्ड आर्टिकल का नुकसान हो जाता है कंपनसेशन थर्टी एसडीआर दिया जाता है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। हम चलते हैं 45 की ओर। Which the following statement is correct term prohibited article. निम्नलिखित में से कौन सा कथन निषिद्ध वस्तु के संदर्भ में सही है? दो स्टेटमेंट दिए हैं। कथन नंबर वन है कि कोई भी विस्फोटक, ज्वलनशील, खतरनाक, गंदा, हानिकारक पदार्थ निषिद्ध की कैटेगरी में आता है। यह बात बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, हमने अच्छे तरीके से प्रोहिबिशन के नियम पढ़े हुए हैं, हमें ढूंढना सही था। दूसरा कथन को हम पढ़ते हैं कि any living creature other thing which is either noxious likely to injure post article, कि कोई भी जीवित प्राणी है जो संचरण के दौरान किसी अन्य वस्तु को खराब कर सकता है उसको भी हम निषिद्ध की कैटेगरी में डालते हैं। दोनों बातें सही होंगी, सही ढूंढना है तो हमारा एक सही है, हमारा दो सही है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन है, आपको फिर से दो कथन दे दिया गया, दोनों कथन को पढ़ना है, उसके बाद उत्तर सेलेक्ट करना है। क्या बोल रहा है भाई साहब? कथन नंबर वन है कि bulk customer define anyone who provide ten thousand agreement with the department, कि हम बल्क कस्टमर उसी को कहेंगे जो महीने में दस हजार का बिजनेस हमें एग्रीमेंट के साथ प्रोवाइड कराएगा। याद कर लीजिएगा। दो नंबर कथन हमने दिया है कि bulk customer define calendar month speed post booking office. मैंने दोनों ही कथन पहले कथन में बोल दिया, या तो दस हजार का बिजनेस देगा और उसके साथ साथ उसको कैलेंडर माह में इस दस हजार का बिजनेस देना पड़ेगा, तभी उस कस्टमर को थोक ग्राहक कस्टमर की कैटेगरी में रखेंगे। दोनों बातें सही थी, ऑप्शन सी सेलेक्ट करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, तेलंगाना सर्किल हो, तमिलनाडु सर्किल हो, केरला सर्किल हो, इतना शानदार क्वेश्चन ये बनाते हैं डिपार्टमेंटल एग्जाम के लिए कि बाकी सर्किलों को भी इनसे थोड़ा सीख लेके अपने पेपर का लेवल बढ़ाना चाहिए। साउथ वाले जितने भी सर्किल हैं उनके पेपर का लेवल अलग रहता है, और जब भी आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो इनका पेपर यदि करके जाएंगे तो आपका लेवल कहीं ना कहीं ऊपर रहेगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है और बोला है युगल सुरक्षा means joint life insurance, anticipated endowment insurance, children policy, convertible whole life insurance. ध्यान रखिएगा कि युगल सुरक्षा को मैं कपल सुरक्षा बोलता हूं। इसके बारे में कुछ नियम बता दूं तो इक्कीस से पैंतालीस साल के बीच जो कपल है उसका एज होना चाहिए, पांच साल मिनिमम और बीस साल अधिकतम के लिए इस पॉलिसी को लिया जा सकता है, और इसको हम जेएलए मतलब ज्वाइंट लाइफ इंश्योरेंस के नाम से भी जानते हैं। अगला जो ऑप्शन बी में दिया है इसको बताऊं तो इसको हिंदी में सुमंगल बोलते हैं, चिल्ड्रन पॉलिसी को सीपी और कन्वर्टिबल को सुविधा हिंदी में बोला जाता है। इसका जो सही उत्तर था वो ये था। अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर का था कि भाई थोक ग्राहक विशेष रूप से ई कॉमर्स डॉट डॉट तक कैश ऑन डिलीवरी का सुविधा ले सकता है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कि कोई भी थोक ग्राहक है वो सीओडी के माध्यम से अपने आर्टिकल भेजना चाहता है, पचास हजार ये लिमिट तय किया गया है। इसका जो ऑप्शन था वो ये करेक्ट था। अगला क्वेश्चन आपका है उनचास नंबर का, बोला है पहले डाकघर बचत बैंक एटीएम का उद्घाटन कहां किया गया था? First post office saving bank ATM inaugurated at Hyderabad, Chennai, New Delhi, Mumbai. Option इसका करेक्ट होगा बी नंबर का कि पहला एटीएम जो है चेन्नई में एस्टैब्लिश किया गया था। कभी आपसे पूछ ले एटीएम की शुरुआत कब हुई थी, दो हज़ार चौदह याद रखना है। एटीएम इंटरऑपरेबल कब हुआ था, इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह याद रखना है। ये सभी बातें परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। अगला जो क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर का है, आज के वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है। बोला है दर्पण का फुल फॉर्म बताइए। दर्पण पहले आरआईसीटी, बाद में दर्पण। बीओ में जो भी डिवाइसेस यूज कर रहे हैं वो दर्पण के अंतर्गत सभी यूज किए जा रहे हैं। क्या होता है भाई साहब? Digital advancement rural post office for a new India, जिसे हम बोलते हैं, हमें ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल जाएगा, जिसे बोलते हैं एक नए भारत के लिए ग्रामीण डाकघर की डिजिटल उन्नति। चलिए 50 क्वेश्चन इस वीडियो में किए हैं, उम्मीद करता हूं सभी प्रश्न आपको समझ में आए हैं। किसी प्रश्न में कोई भी दिक्कत लगता है, कोई भी आपको ऐसा लगता है कि उस क्वेश्चन में कोई जानकारी अधूरी है, कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। ऐसे कमेंट को प्रायोरिटी बेसिस पे सॉल्व करने का प्रयास करता हूं। स्क्रीन पे जो पीडीएफ दिख रहा है, पिछले 4 सालों का पीडीएफ चाहिए, 80 सेट से ज्यादा पीडीएफ उत्तर सहित, मैथ का सोल्यूशन, रीजनिंग का सोल्यूशन, जीके का सोल्यूशन, सब कुछ प्रोवाइड कराएंगे। स्क्रीन पर जो पट्टी चल रही है उस पर हमारा ऑफिशियल नंबर दिया है, नंबर है seven six one zero, seven six one zero six eight five six nine zero पर संपर्क करके पेड क्लासेस में जुड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एलडीसी एग्जाम संबंधित सबसे तेज अपडेट पाने के लिए जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।